यवतमाल जिले के दिग्रस शहर के पांच युवकों के कन्हान नदी में डूब जाने की दर्दनाक घटना रविवार को सामने आई थी। घटना का पता चलते ही एसडीआरएफ की टीम सहित स्थानीय मछुआरे लाशों को तलाशने में जुट गए थे। दोपहर को इस हादसे में मृत ख्वाजा बेग की लाश बरामद हुई थी। वहीं सोमवार सुबह 10 बजे के करीब सैयद अरबाज उर्फ लकी की लाश मिलने की पुष्टि पारशिवनी के पुलिस निरीक्षक विलास काले ने की है। उन्होंने बीसीएन संवाददाता को फोन पर यह जानकारी दी और बताया कि अन्य शवों को ढूंढने के प्रयास पुरजोर तरीके से जारी है। इधर रविवार को शोक लहर में डूबे दिग्रस शहर के बारह भाई मोहल्ले में गम का माहौल था। लोग इस घटना से सकते में हैं। बहरहाल इधर कामठे में रविवार को ग्रामीण अस्पताल में पोस्टमार्टम के बाद 18 वर्षीय युवा ख्वाजा बेग का शव परिजनों को सुपुर्द किया गया, जिसके बाद शव को लेकर ख्वाजा के परिजन, दोस्त तथा परिसर के युवा देर रात दिग्रस पहुंचे। सूत्रों ने बताया कि देर रात को उसे दिग्रस के मुस्लिम कब्रिस्तान के सुपुर्द किया गया। सूत्रों ने बताया कि पारशिवनी के तहसीलदार प्रशांत सांगले के निर्देश पर सोमवार की सुबह सात बजे अन्य चार युवाओं को कन्हान नदी में तलाशने का काम शुरू हो चुका है। एसडीआरएफ सहित स्थानीय मछुआरों ने पानी में गोताखोरी कर लापता युवाओं के शवों की तलाशी जारी है। हालांकि ये खबर लिखने तक पांच में से अब तक कुल दो शव बरामद हुए हैं, जिसमें ख्वाजा बेग और सैयद अरबाज उर्फ लकी का समावेश है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान, कन्हान से विवेक पाटिल और अरुण महाजन की रिपोर्ट।